नमस्कार, आप देख रहे हैं लाइव खबर और मैं हूं आपके साथ शोभना गोस्वामी। लेकर हाजिर हूं हमारी खास पेशकश सुप्रीम कोर्ट का अहम फैसला। अगर बात करें बहुचर्चित अयोध्या मामले की तो ये 500 साल पुराना मामला है जिस पर आज सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया है। अब वो फैसला क्या है ये बताने से पहले हम आपको बता दें कि आखिर यह पूरा मामला क्या है। यदि बात इतिहासकारों की की जाए तो ज्यादातर इतिहासकारों के मुताबिक जहीर उद्दीन मोहम्मद बाबर पानीपत के पहले युद्ध में इब्राहिम लोदी को हराकर भारत आया था। उसके कहने पर एक सूबेदार मीर बाकी ने 1528 में अयोध्या में मस्जिद बनाई थी, जिसे बाबरी मस्जिद का नाम दिया गया। दूसरी ओर कुछ इतिहासकारों का मानना है कि इब्राहिम लोदी के शासनकाल में ही मस्जिद बन गई थी। आपको बता दें कि 1813 में पहली बार हिंदू संगठन ने दावा किया कि बाबर ने 1528 में राम मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाई थी। माना जाता है कि फैजाबाद के अंग्रेज अधिकारियों ने मस्जिद में हिंदू मंदिर जैसी कलाकृतियां मिलने का जिक्र अपनी रिपोर्ट में किया। उसी के बाद यह दावा किया गया। पूर्व आईपीएस अधिकारी किशोर कुणाल ने अपनी किताब अयोध्या रिविजिट में लिखा है कि इस वाक्य का जिक्र करते हुए बताया कि 1813 में मस्जिद की शिलालेख के साथ जब छेड़छाड़ हुई तब से यह कहा जाने लगा कि मीर बाकी ने मंदिर तोड़कर मस्जिद बनवाई। कुणाल ने किताब में लिखा है कि मंदिर 1528 में नहीं तोड़ा गया, बल्कि औरंगजेब द्वारा नियुक्त फिदाई खान ने 1660 में उसे तोड़ा था। हिंदुओं के दावे के बाद से विवादित जमीन पर नमाज के साथ-साथ पूजा भी होने लगी। अठारह में अवध के नवाब वाजिद अली शाह के समय पहली बार अयोध्या में सांप्रदायिक हिंसा भड़की। इसके बाद भी 1855 तक दोनों पक्ष एक ही स्थान पर पूजा और नमाज अदा किया करते थे। 1855 के बाद मुस्लिमों को मस्जिद में प्रवेश की इजाजत मिली, लेकिन हिंदुओं को अंदर जाने की मनाही थी। ऐसे में हिंदुओं ने मस्जिद के मुख्य गुंबद से 150 फीट दूर बने राम चबूतरे पर पूजा शुरू की। हिंदू संगठनों ने 1813 में पहली बार बाबरी मस्जिद पर दावा किया था। उनका दावा था कि अयोध्या में राम मंदिर तोड़कर बाबरी मस्जिद बनाई गई थी। इसके बहत्तर साल बाद यह मामला पहली बार किसी अदालत में पहुंचा। महंत रघुबर दास ने अठारह में राम चबूतरे पर छतरी लगाने की याचिका लगाई थी, जिसे फैजाबाद की जिला अदालत ने ठुकरा दिया था। जब यह मामला इलाहाबाद हाईकोर्ट पहुंचा तो उन्नीस सौ नवासी में विवादित स्थल पर यथास्थिति बरकरार रखने को कहा गया। दस साल बाद यानी 2002 से इलाहाबाद हाईकोर्ट ने विवादित ढांचे वाली जमीन की मालिकाना हक को लेकर दायर याचिकाओं पर सुनवाई शुरू की और 2010 में इस पर अपना फैसला सुनाया। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने फैसला दिया और विवादित स्थल को सुन्नी वक्फ बोर्ड, निर्मोही अखाड़ा और रामलला के बीच तीन हिस्सों में बराबर बांट दिया। 2011 में इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले पर रोक लगाने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में इस विवाद से जुड़ी सभी याचिकाओं पर सुनवाई शुरू की।
6 अगस्त 2019 से सुप्रीम कोर्ट में इस विवाद पर लगातार 40 दिन तक सुनवाई हुई। 16 अक्टूबर 2019 को हिंदू मुस्लिम पक्ष की दलीलें सुनने के बाद पांच सदस्यीय संविधान बेंच ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया। लेकिन आज इस मामले पर बड़ी सुनवाई हुई, जहां से एक बड़ा फैसला सामने आया है। सबूतों और दलीलों के मुताबिक यह फैसला लिया गया कि विवादित जमीन पर राम मंदिर का निर्माण किया जाना चाहिए। वहीं दूसरी ओर मुस्लिम पक्ष की यदि बात की जाए तो मस्जिद के निर्माण के लिए किसी दूसरी जगह पांच एकड़ जमीन दी जाने की बात कही गई है। यदि बात न्याय मिलने की की जाए तो दोनों ही पक्षों के साथ न्याय किया गया है। फैसला कभी भी भावनाओं के आधार पर नहीं बल्कि सबूतों और दलीलों के आधार पर किया जाता है। हम हमेशा से अयोध्या को श्री राम की जन्मभूमि मानते आए हैं और आज इसका प्रमाण भी सामने आया है, जिसकी वजह से ये फैसला सुनाया गया है। यदि बात मुस्लिम पक्ष की धार्मिक भावनाओं की की जाए तो उन्हें ध्यान में रखते हुए उन्हें भी मस्जिद के निर्माण के लिए जगह दी गई है। वैसे इस फैसले पर पुनर्विचार याचिका भी दायर की जा सकती है, लेकिन तब तक यह हमारा कर्तव्य बनता है कि हम इस फैसले का सम्मान करें और सौहार्द एवं शांति के साथ एकजुट होकर रहें, जाति या धर्म के नाम पर अलग थलग बिखर के नहीं। आज की इस पेशकश में फिलहाल इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ नए मुद्दों के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए लाइव खबर। मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।